भारतीय जनता पार्टी आगरा महानगर की प्रशिक्षण शिविर में भाग लेने पहुँचे हैं। बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष नोएडा विधायक Pankaj Singh ji, बात करते हैं उनसे। सर, क्या देख रहे हैं? योगी 2.0 का एक महीना पूरा हो चुका है, कई सारे बड़े फैसले लिए गए हैं। आपके हिसाब से सरकार किस तरह से किस दिशा में आगे बढ़ रही
देखिए, सरकार तो जो पहला कार्यकाल था उसमें जो विकास के काम किए गए थे, उत्तर प्रदेश को एक वास्तविकता में उत्तम प्रदेश बनाने के लिए जो निर्णय लिए गए थे उन सबको, और एक मजबूत प्लेटफॉर्म जो तैयार किया गया था विकास का, उससे आगे अब उसको बढ़ाने का काम योगी आदित्यनाथ जी ने दूसरे कार्यकाल में प्रारंभ किया है। और आप देख रहे हैं जैसे कि अभी मात्र 30-31 दिन के अंदर लगभग 40 निर्णय जो उत्तर प्रदेश को और संवारने के लिए, यहाँ की व्यवस्था को और ठीक करने के लिए जो लिए गए हैं, मैं समझता हूँ कि वह लोगों की अपेक्षाओं के अनुरूप हमारा उत्तर प्रदेश बने, उस दिशा में योगी आदित्यनाथ जी ने कदम बढ़ाया।
है? एक तरफ सर बेहतर कानून व्यवस्था पर फोकस है, दूसरी तरफ पैरेलली डेवलपमेंट की तमाम चीज़ों को लेकर भी, तो क्या लग रहा है? लेकिन अखिलेश जी तो सवाल खड़े कर रहे हैं, कह रहे हैं कि, कि लॉ एंड ऑर्डर तो पूरी तरह ध्वस्त हो गया है, सीरियल किलिंग हो रही है, इलाहाबाद में दो परिवार पूरी तरह से प्रयागराज में नष्ट हो गए, गोरखपुर में हो गए, तो अखिलेश जी सवाल खड़े कर रहे हैं।
देखिए, सवाल तो उन्होंने पूरे चुनाव प्रचार के समय में भी उन्होंने बहुत सारे खड़े किए थे, लेकिन कोई विश्वसनीयता उन, उनकी पार्टी की नहीं रह गई है। और यही कारण है कि समाजवादी पार्टी आज भी एक बार फिर सत्ता से बेदखल उत्तर बाहर उत्तर प्रदेश की जनता ने रखा है। जनता ने जिस सरकार को चुना है, जिस दल को चुना है, अब उन वही सरकार को अगर वह मानने को नहीं तैयार हैं तो अब उसका कोई उनका कुछ नहीं कर, वही मैं कह रहा हूँ।
वो तो कह रहे हैं कि अवैध सरकार है। आगरा पहुंचे थे, उन्होंने आगरा में स्टेटमेंट दिया कि ये सरकार ही पूरी तरह से अवैध है।
मुझे लगता है कई बार कि जिस सर, जनता ने जिस सरकार को चुना है, मैंडेट और इतना ज़बरदस्त मैंडेट दिया है, उसको अवैध कहना यह अपने आप में ही अवैध है। तो ये मुझे लगता है कि वो क्या बोल रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं, शायद वह परिणाम आने के बाद वह उसको समझने और कह, कहने और करने में बहुत फ़र्क आ जा रहा है उनके।
आजम खां सर, जिसके लिए बीजेपी ने जिनको सबसे ज़्यादा ब्लेन बना दिया, जेल में है, वो आपके एक सांसद हैं बृजभूषण शरण सिंह को कह रहे हैं कि मैं उनसे मिलने जाऊंगा। आज एसपी सिंह बघेल साहब कह रहे हैं कि कोई व्यक्ति अगर नेता किसी दूसरे दल से आता तो अपने परिवार के पांच वोट लेकर आता है। एक बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर लगातार बना हुआ है, स्थितियां बदली हुई सी नजर आ रही हैं, इसको लेकर
अब देखिए किसने क्या स्टेटमेंट दिया है, मैं उस पर तो मैंने मैंने देखा नहीं है, इसलिए उस पर मैं कोई कमेंट में नहीं करूँगा। आ, लेकिन आ, इसे और अभी बहुत सारे चीज़ों को लोग बहुत सारे कयास लगाए जाते हैं, मैं उन सब चीज़ों पर अभी कोई कमेंट करना आ, मैं उचित नहीं समझता।
किस तरह से देख रहे हैं सर? एक महीना बीता है, लेकिन बीजेपी संगठन के कील कांटे दुरुस्त करने में जुट गई है, लगातार प्रशिक्षण शिविर, तमाम चीज़ें वो फिर से शुरू हो गए हैं। ये चीज़ें शायद समाजवादी पार्टी में मिसिंग रहती हैं, तो किस तरह से क्या आज के प्रशिक्षण शिविर का क्या उद्देश्य है?
देखिए, प्रशिक्षण शिविर ये भारतीय जनता पार्टी के जो भी कार्यक्रम और अभियान होते हैं उसका ये अभिन्न अंग है और ये हमेशा से जब पार्टी ने अपनी यात्रा प्रारंभ की तब भी यह करते थे। आज पार्टी हमारी प्रदेश की, देश की, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी स्थापित हो गई है, तब भी यह कार्यक्रम चलते हैं। और यही कारण है कि जहां एक और जिनको कांग्रेस जैसे दल जो सत्ता विरासत में जिनको स्वतंत्रता संग्राम के बाद मिली थी, वह अब समाप्त हो रहे हैं। और यह पार्टी भारतीय जनता पार्टी जो 80 के बाद जो बनकर चली है, वो आज विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। तो इसके पीछे कारण यही है, अपनी प्रशिक्षण के, अपनी विचारधारा, जो ठोस जो हमारी वैचारिक जड़ें जो हैं भारतीय जनता पार्टी की, वो हैं। और पार्टी इसीलिए अनवरत हम लोग हमेशा पार्टी तैयार रहती है। आज भी 22 का चुनाव समाप्त करने के बाद 24 के लिए पार्टी बिल्कुल तैयार है, बिल्कुल तैयार।
चौबीस के लिए यानी लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से तैयार है, ये कहना है प्रदेश उपाध्यक्ष Pankaj Singh जी का, और वो आज बीजेपी के प्रशिक्षण शिविर में भाग लेने पहुंचे हैं। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।